हावडी मोदी के रंग आपने देखे अब तैयारी हावडी ट्रम्प की है जहां अमेरिकी राज़्टपती डुनाल ट्रम्प के भारत दौरे को लेकर एमदाबाद मुनसिपल कॉर्परेशन ने जोरो शोरो से तैयारियां शुरू कर दी है एक ओर जहां कॉर्परेशन अमदाबाद एरपोर्ट से लेकर के सरदार पटेल मोटेरा स्टीडियम के रास्ते को ठीक कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ डुनाल ट्रम्प भारत दौरे को लेकर काफी उत्साहित है अमेरिकी राश्टपती डौनाल ट्रम्प की भारत यात्रा को लेकर दोनों देशों में काफी जोश और उत्साहा है राश्टपती ट्रम्प ने कहा है कि वो भारत की अपनी पहली यात्रा को लेकर काफी उत्सुख है भारत आने को लेकर उन्हें बेसब्री से इंतजार है वह प्रधार मंत्री रिंद मोदी ने कहा है कि टरंप का यादगार स्वागत करेंगी सूत्रों की माने तो दोनों नेताओं का ये अब तक का सबसे बड़ा मेगा शो होगा अमेरिका में हुए हाउडी मोदी कारेकम में जहां 50,000 लोग शामिल हुए थे वहीं एहमदाबाद में एक लाख लोगों के शामिल होनी की उम्मीद है भारत यात्रा के दौरान टरंप एहमदाबाद के भवे रोडशो में शामिल होंगे और साबरमत्री आश्रम का दौरा भी करेंगी वाशिंग्टन में वाइट हाउस के अपने ओवल ओफिस में टरंप ने पत्रकार वारता में कहा कि मोदी बहुत अच्छे इंसान है और मैं भारत जाने को लेकर बेसब रहूँ वहीं एक सवाल के जवाम में टरंप ने कहा कि प्रधान मंत्री मोदी के साथ बात की है मोदी ने उन्हें बताया है कि एहमदाबाद में लाखों की भीड़ होगी एरपोर्ट से स्टेडियम जाने की रास्ते में लोगों की काफी मात्रा में भीड़ होगी वहीं ट्रम्प का कहना है कि आप जानते हैं ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है और इसे स्टेडियम को प्रधान मंत्री नई निर मोदी ने बनवाया है ट्रम्प के बयान के कुछ घंटे के बाद ही पीम मोदी ने भी ट्वीट कर ट्रम्प के भव्य अगवानी के संकेत दी मोदी ने कहा कि राश्टपती ट्रम्प और उनकी पत्नी मलीनिया ट्रम्प के इस महिने के अंत में भारत आने की सूचना है जिससे वो बहुत खुश हैं दोनों देश काई शेत्रों में सहयोग कर रहे हैं और इनके प्रगार होते रिष्टे सिर्फ हमारे नागरिकों के लिए ही नहीं बलकि पूरी दुनिया के लिए शुब साबित होगा प्रधार मंत्री ने एक अन्य ट्वीट में कहा कि भारत अपने सम्मानित महमान का यादगार स्वागत करेगा अमेरिकी राश्टपती ट्रम्प एहमदाबाद में भवे रोडशो में शामिल होंगे और साबरमत्य आश्रम का दौरा करेंगे आपको बता दे कि 24 फवरी को ट्रम्प एहमदाबाद पहुं सकते हैं ट्रम्प के इस रोडशो के लिए एहमदाबाद हवाई अड़े से साबरमत्य आश्रम तक 10 क्लूमीटर तक के मार्क को सजाय गया है जिसके बाद ट्रम्प और मोदी शहर के मोटेरा अलाके में बनाए गए सरदार वललब भाय पठेली स्टेडियम का उद्खाटन करेंगे दोनों यहां हाउडी मोदी जैसे कारिकम को सम्भूदित करेंगे जिसमें एक लाक से जादा लोगों के शामिल होने की उम्मीद है यहां के लोगों ने इस कारिकम को केम जो ट्रम्प नाम दिया है मोटेरा के स्टेडियम में एक लाग दस अजार लोगों को बिठाने की ववस्था की गई है जो उस्टेलिया के मैलबर्न क्रिकेट मैदान से जादा बड़ा है इस स्टेडियम के निर्मान पर लगभग 700 करोड रुपे की लागत आई है टीम राजनीती